Well hello and welcome back Clashers to another Clash of Clans video. तो आज की जो हमारी वीडियो रहने वाली है यार, वो बेसिकली रहने वाली है हमारा जो raid weekend है clan capital एंड जो raid medals के ऊपर जो पूरा डिटेल में रहने वाला है ये वाला वीडियो, ठीक है। तो फटाफट से लाइक वाला बटन दबा दो और अगर अभी तक Subscribe नहीं किया है तो फटाफट से कर लो। जी हाँ, मैं इसी इवेंट की बात करने वाला हूँ, ठीक है। जो ये raid weekend आता है बेसिकली बहुत लोग स्किप कर देते हैं इसे क्योंकि उनको नहीं पता है इसके बारे में, ठीक है। लाइक दो दिन अभी ये चलने वाला है, आज ही स्टार्ट हुआ है। तो इस चीज़ के बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं यार raid weekend, ठीक है। काफ़ी लोग क्लैन में मुझसे पूछ रहे थे कि भाई कैसे वो क्या होता है, क्या खेलना होता है इसमें, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें आज हम बताने वाले हैं। बेसिकली इसका जो Setup रहता है तीन पार्ट में डिवाइडेड, ठीक है। पहला पार्ट हमारा यहाँ से शुरू होता है, ठीक है, जो कि मेन पार्ट है, ठीक है। उसके बाद और हमारा जो दूसरा पार्ट आता है, ठीक है, वो अगर हम बात करते हैं तो वो हमारे ट्रेडर के पास होता है, जिसमें raid medals यहाँ पे होते हैं, ठीक है। इनसे आप ढेर सारी चीज़ें ले सकते हैं, गोल्ड ले सकते हैं, एलिक्सर ले सकते हैं, पोशन ले सकते हैं। और तीसरा पार्ट जो हमारा आता है वो काफ़ी अच्छा रोल यहाँ पे प्ले करता है, ठीक है, हमारे ट्रूप्स के लिए, बेसिकली जो वॉर के लिए ट्रूप्स चाहिए होते हैं, ठीक है। अगर कोई आपका क्लान में जैसे ऑफलाइन है तो फिर आप यहाँ से परचेज़ कर सकते हैं खुद के लिए, आप लाइक अपने सीसी ट्रूप्स परचेज़ कर सकते हैं। देखिए जैसे यहाँ पे अगर मैं बाई करता हूँ, बाई पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, तो ये जो हमारे पास एक इनविजिबल स्पेल यहाँ पे आ चुका है रेनफोर्समेंट्स में, ठीक है। हमने फाइव मेडल यूज़ करके कर लिया है, ठीक है। बेसिकली तो इस चीज़ में यहाँ पे हेल्पफुल हो जाता है। दो Setup हमने देख लिया है, ठीक है। यहाँ पे जो हमारे सेटअप्स हैं वो दो पार्ट में डिवाइड है। पहले ये वाला पार्ट डिस्कस कर लेते हैं। ये हमारा बेसिकली clan capital मैप आ चुका है यहाँ पे, ठीक है। जैसे ही हम लोग कैपिटल हॉल को अपने अपग्रेड करेंगे तो ये नीचे की चीज़ें खुल जाएंगी, ठीक है। नीचे जो और भी बेसिस दिख रहे हैं मुझे वो खोलेंगे, ठीक है। लेवल वाइज काम करता है ये चीज़ें। और बेसिकली कैपिटल हॉल इसको कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये चीज़ है, इसको अपग्रेड करेंगे, ये सबसे पीक कैपिटल भी रहता है हमारा। तो इसको आ, ये बेसिकली टाउन हॉल की तरह ही है, हमारे नॉर्मल बेस की तरह ही है, लेकिन इसको सब लोग मिल के अपग्रेड करते हैं, पूरे क्लान वाले अपने अपनी तरफ से थोड़ा थोड़ा पॉइंट इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है, ताकि कोई भी चीज़, कोई भी यहाँ पे जो चल रहा है, ठीक है, अपग्रेड चल रहा है यहाँ पे, वो हो सके। यहाँ पे टाइम का कोई लिमिट नहीं रहता है, कुछ भी डायरेक्ट हम पॉइंट्स लाइक इन्वेस्ट करते हैं और हो जाता है, ठीक है। जैसे कि अभी लाइक मैं सिक्स थाउजेंड मेरे पास ऊपर आप पॉइंट्स दे देख सकते हैं, ठीक है। तो अभी मैं इस सिक्स थाउजेंड पॉइंट्स को, जो भी ये six thousand four hundred forty seven points हैं, ठीक है, इनको मैं लाइक अपग्रेड करने वाला हूँ, इन्वेस्ट करने वाला हूँ इस पर्टिकुलर चीज़ पे, ठीक है। यहाँ पे एक प्रायोरिटी मार्कर भी लग रखा है, अगर आप ग्रीन कलर का देखेंगे साइड में तो मैंने ही जस्ट अभी इसको अपग्रेड कर दिया, ठीक है। और इसको अगर थोड़े से और पॉइंट्स इसको चाहिए जो कि अभी मेरे पास है नहीं, तो वो नहीं कर पाऊँगा। तो हाँ, अगर कोई और बंदा क्लान में से इसमें 400 पॉइंट ऐड करता है तो ये हीलिंग स्पेल लेवल टू का हो जाएगा। और ये वो हीलिंग स्पेल नहीं है जो हमारे नॉर्मल बेस में यूज़ होता है, ये हमारा क्लैन रेड का ये जो हमारा clan capital रेड का हीलिंग स्पेल है उसका है, जिसका हाउसिंग स्प्रेड सही है। ऐसे ही बाकी सारे चीज़ें पूरा बेस अपग्रेड होगा, ठीक है, ये चीज़ कर सकते हैं। और अगर कोई क्लैन रेड में अटैक करेगा तो ऐसा कुछ सिंबल बन के आता है उसके बलून्स के ऊपर, ठीक है। राइट साइड में आप रेड मैप पे देख सकते हैं, सेम सिंबल बन के आ रहा है, उस पर क्लिक करेंगे और अब हम लोग रेड मैप में आ चुके हैं, ठीक है। यहाँ पे बेसिकली एक क्लैन के ऐसे ही तीन चार लाइक वो हॉल्स आ जाते हैं, उनको सबको डिस्ट्रॉय करने पे फिर हमें अगली रेड मिलती है, ठीक है। तो ऐसे कर करके हमारी रेट्स इंक्रीज़ होती जाएगी। और अगर हम लोग यहाँ पे देखते हैं तो बेसिकली नीचे वाले तीन स्टार करने पे हमें कैपिटल पीक जो है वो अनलॉक हो जाता है हमारा, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हो यार काफ़ी लोगों ने अटैक किया भी हुआ है, अच्छा खासा अटैक किया है, ठीक है। और अगर हमें पहले इनिशियली पाँच अटैक्स मिलते हैं, अगर कोई भी एक बेस को थ्री स्टार कर देता है, ठीक है, एक भी हॉल को लाइक कम्प्लीटली थ्री स्टार कर देता है तो उसे एक अटैक एक्स्ट्रा मिलता है। और ये हमारे अटैक लॉग्स हैं, साइड में हमारे डिफेंस लॉग्स थे, ठीक है। डिफेंस लॉग में हम लोग देख सकते हैं अभी तक हमने लाइक दस क्लान्स को आ, इस रेड में बेसिकली डिफीट कर चुके हैं, ठीक है। दस क्लान्स यहाँ पे डिस्ट्रॉय कर चुके हैं। अभी और भी हम लोग कर सकते हैं क्योंकि अभी और भी मेंबर्स बचे हुए हैं क्लान के जो कि अटैक करेंगे। ये पूरा हमारा मैपिंग का सिस्टम है, ठीक है। कैपिटल हॉल इंक्रीज होते होते नीचे के जो बेसिस हैं वो सब भी खुलते रहेंगे। नीचे हमारे देख सकते हो यार दो वहाँ पर वो है, तो वो सब भी अनलॉक होने वाले हैं, ठीक है। ये चीज़ें रहती हैं। और बाकी फॉर्ज की बात बता दें, ये वही पॉइंट्स है, ठीक है, जो यूज़ होंगे हमारे, सब कुछ इन्वेस्ट करेंगे जो हमारा कैपिटल हॉल वगैरह है उसको अपग्रेड करने के लिए। तो इसको तुम बेसिकली क्राफ्ट कर सकते हो, ठीक है, बना सकते हो इसको तुम अपने एलिक्सर और गोल्ड और डार्क एलिक्सर से, ठीक है। अगर तुम चाहो तो तुम्हारा बिल्डअप फ्री है, तो ये काम तुम इससे कर सकते हो, ठीक है। अगर तुम्हें लाइक कोई चीज़ अपग्रेड करना है, नॉर्मल लूट में तो मिलता ही है वो चीज़, ये पॉइंट्स नॉर्मल लूट में मिलते हैं और कुछ फ्री लाइक फ्री भी मिलते हैं, like four fifty and something something, वो तुम्हारे टी एच पे डिपेंड करता है और तुम क्राफ्ट भी कर सकते हो। लास्ट में ये मेडल्स का तो मैंने सब कुछ लाइक एरिया कवर ही कर दिया था, ठीक है, कि कैसे कैसे मेडल्स में ये चीज़ें ले सकते हो। शाइनी और वगैरह यार हीरोज़ की इक्विपमेंट्स वगैरह अपग्रेड करने में बहुत मदद मदद देता है, ठीक है। हीरो पोशंस है यहाँ पे, बहुत अलग अलग तरह के पोशंस सारे अवेलेबल हैं, ठीक है, देख सकते हो। डार्क एलिक्सर वगैरह भी है, ठीक है। कोई रिसोर्स कमी है तो वो सब भी आप कर सकते हो बेसिकली, ठीक है। और ये चीज़ें यहाँ पे हो जाती हैं कंप्लीट। और जो जितना भी मैंने था सब कुछ मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। अगर किसी को कोई भी कन्फ्यूज़न है तो बता सकता है। लास्ट में ये चीज़ें आ जाती हैं यहाँ पे जो लीग है, बेसिकली मेडल्स डिपेंड करते हैं कि हमारे जो clan capital रेड की लीग क्या चल रही है, ठीक है। तो लीग जितनी हाई जाएगी उतने ज़्यादा हमें raid medals मिलेंगे, उतने ज़्यादा raid medals मिलेंगे, आप उतना ज़्यादा उसको यूटिलाइज़ कर सकते हो अलग अलग तरीके से पोशंस या फिर डिफरेंट चीज़ें खरीदने में, ठीक है। तो बेसिकली यही सब कुछ था। अभी मेरे पास यहाँ पर ग्यारह सौ मेडल्स पड़े हैं, यहाँ से भी आप देख सकते हो क्या क्या चल रहा है बेसिकली।
कौन कौन से अपग्रेड चल रहे हैं, ठीक है, जिनमें आप एक्टिवली कंट्रीब्यूट कर सकते हो, ठीक है। इसमें आप कंट्रीब्यूट करोगे तो बेसिकली चीज़ें अपग्रेड होती है, जैसे सब चीज़ें अपग्रेड होंगी फिर हमारा कैपिटल हॉल अपग्रेड होगा, फिर हमारा एक और टायर खुल जाएगा, ठीक है। तो हमारे फिर चार चार बेसेस रहेंगे, तो सामने जब हम लोग अटैक करेंगे ज़्यादा बोनस, ज़्यादा ट्रॉफी, ओवरऑल हमारा ही बेसिकली प्रॉफिट है, ठीक है। मुझे ये चीज़ें ज़्यादा ज़्यादा ही पसंद है, ठीक है, क्लैन वॉर या सी डब्ल्यू एल या फिर क्लैन गेम से ज़्यादा पसंद है, ठीक है, ये चीज़ें। वैसे तो ये एक पुराना कॉन्सेप्ट था लेकिन इतना मैं इसके बारे में जानता नहीं था, ठीक है। मैं भी लाइक रिसेंटली खेलना शुरू किया उसको, ठीक है। हालांकि ये गेम में साल साल या दो साल पहले से पड़ा हुआ है, ठीक है। ज़्यादा तो तर लोग इसमें इंटरेस्ट नहीं लेते हैं या फिर बेसिकली जानते ही नहीं कि ऐसा कुछ भी एग्जिस्ट करता है, वो अभी तक ऐसे उसमें इंटरेस्टेड नहीं है। तो जिनका भी जो भी डाउट था यार मैंने क्लियर कर दिया, ठीक है। अगर इससे रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा डाउट्स बचते हैं तो उसको कमेंट सेक्शन में बताना, अगर मैं मैं ट्राई करूँगा कि सारे का सारे आंसर्स दे दूँ, ठीक है। वैसे मैंने सब कुछ लाइक कवर कर दिया इससे रिलेटेड, ठीक है, कुछ भी नहीं बचा और, ठीक है, जो भी था मैंने सब कुछ कर दिया। तो चलो यार आज के लिए बस इतना ही, ठीक है। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय।